नमस्ते दोस्तों, ओल्ड is गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज मैं आपके लिए एक बहुत विशेष लिंग वर्धक तेल लेके आया हूँ। सबसे पहले मैं उसकी स्लाइड आपके सामने करता हूँ, आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। हाँ देखिए, इसका नाम है लिंगवर्धक तेल और इस तेल का नाम है सालम कटारा तेल, मसाज तेल, यानी कि सालम कटारा के नाम से इस तेल को संबोधित किया है, क्योंकि ये जो तेल बना है इसमें एक तो सालम पंजा है और एक ऊंट कटारे के बीज हैं। इन दोनों को पाताल यंत्र की विधि से तेल निकाल करके और ये तेल तैयार किया गया है। इसके तैयार करने के पीछे ये कारण है कि ये थोड़ा सस्ता पड़ेगा और जो तेल होते हैं वो बहुत महंगे पड़ते हैं, ये थोड़ा सस्ता पड़ेगा तो आम आदमी इसको कर सकता है। इसका दूसरा फायदा ये है कि जहां 60 दिन का कोर्स होता है वहां 40 दिन के कोर्स में ही काम हो जाएगा। तीसरा इसका ये फायदा है कि इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई बैड इफेक्ट नहीं। चौथा ये कि इस तेल को कोई भी अगर बनाना चाहे तो मैं उसकी विधि उनको बता दूंगा। तो मैं ऊंट कटारे के बीज इस वक्त अपने यौवन पे हैं और इतने इतने बड़े कांटे हैं, तो मैं उनको रुमाल में जेब में लेके नहीं आया। मैंने पहले वीडियो में उसका फोटो दिखाया और मैं बाद में आपको दिखा दूंगा। तो सालम पंजा ये मेरे सामने पड़ा है, आपने नहीं देखा हो देख लीजिए। ये शायद आपको क्लियर नजर नहीं आ रहा, मैं आपको बताता हूँ। जैसे छोटा बच्चा होता है, पैदाइश शिशु, उसका जो हाथ का पंजा बिल्कुल डिटो, जिसने कभी देखा नहीं वो डर जाएगा कि ये बच्चे के हाथ कहाँ से काट के ले आए। अरे बच्चों को तो हम बहुत लव करते हैं, प्यार करते हैं। ये देखिए, इसका नाम है सालम पंजा। ये देखिए, ये अधिकतर नेपाल के अंदर होता है और बहुत महंगा है। इसका भाव है करीब 18-20 हजार रुपए किलो। हम इसको थोक में खरीदते हैं तो हमारे ये आप यूं मान के चलोगे 12-13 हजार रुपए किलो ही पड़ता है। तो ऊंट उधर ये इसका पेमेंट लग गया। उधर जो ऊंट कटारे के बीज हैं वो यूं आप मान के चलो कि लेबर कॉस्ट लगती है, मेहनती काम जरूर है लेकिन उसका कोई कीमत नहीं। ऊंट कटारे के पेड़ बहुत हैं, बस यही है कांटे ही कांटे हैं, उनसे सुलझना एक बहुत टिपिकल काम है। उसके फलों को लेके उनमें से बीज निकाल के, और ये जो सालम पंजा है इसको हमाम दस्ते के अंदर कूट कूट के काली मिर्च जैसे छोटे टुकड़े बना लें और इसी तरह ऊंट कटारे के फल के जो बीज हैं उनको कूट करके बना लें। दोनों को बराबर मात्रा में लें और मात्रा में लेकर के और पाताल यंत्र के अंदर रखें और उसके ऊपर ढकनी रख करके और कपड़ मिट्टी पैक कर दें और नीचे एक छिद्र रहता है, उसके नीचे एक कटोरी रख दें और ज़मीन के अंदर उसको रख दें, चारों तरफ़ उसके अंदर आग के कंडे जला दें। वो दो तीन घंटे के अंदर जल जाएगा तो उसमें से गर्मी से जो भी तेल होगा वो नीचोरी की कटोरी के अंदर इकट्ठा हो जाएगा। इकट्ठा होने के बाद फिर जब राख ठंडी हो जाए तो उसको बहुत तरकीब से हटाया जाए और हटाने के बाद उसको आहिस्ता से कटोरी को निकाला जाए ताकि राख का कण उसके अंदर न गिरे। इस तरह से ये तेल प्राप्त होता है। तो इसको काफ़ी टाइम लगता है और मेहनती काम ज़रूर है, तो आप बना सकते हैं। हाँ, इसमें एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि पताल यंत्र जो होता है, मिट्टी के बर्तन से पताल यंत्र बनाते थे पहले शुरू से ही, और अभी भी जो नहीं जानते हैं वो पताल यंत्र मिट्टी का ही कुल्हड़ लेते हैं। तो जिन चीज़ों के अंदर, जैसे ये सालम पंजा है, तो इनमें ड्राई जो चीज़ें होती है, जड़ी बूटियों का तेल निकालना है या जिन चीज़ों में तेल की मात्रा न्यून यानी कि कम से कम होती है, यानी कि 10-15 परसेंट से ज़्यादा तेल नहीं होता, तो वो तेल अगर मिट्टी के कुल्हड़ में डाल के पताल यंत्र से निकालेंगे तो आधा तेल तो वो मिट्टी का कुल्हड़ पी जाता है। तो इसका अब वैज्ञानिकों ने किया या किसने किया, एक कांच की हांडी आती है इतनी बड़ी, वो हर साइज़ में आएगी, इतनी बड़ी भी आएगी, इतनी बड़ी भी आएगी, आप जैसा लेना चाहें, चार सौ रुपये से लेकर के और अट्ठारह सौ रुपया उसकी कॉस्ट होती है। और वो इतना मोटा कांच होता है और ऊपर एयर टाइट ढक्कन होता है उसके, और उसके कपड़ मिट्टी कर दो तो वो उसके साथ में एक वो कटोरी भी आती है मिट्टी की, तो उसको कितनी भी अग्नि के अंदर आप डालो वो कांच पिघलेगा नहीं और तड़केगा नहीं और फूटेगा नहीं, उसकी खासियत ये है। जबकि आप दूसरा कोई कांच रख देंगे तो वो फट जाएगा और टूट जाएगा। तो इस तरह की हांडी आप मंगा लें और घर के अंदर तेल को बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और जैसे मान लीजिए ये 100 ग्राम तेल है, तो 100 ग्राम तेल के अंदर 100 ही ग्राम तिल का तेल और कोई चीज का तेल नहीं, सिर्फ तिल का तेल, वो इसके अंदर इसका बेस है, वो मिलाना बहुत जरूरी है। अगर वो नहीं मिलाया तो ये इतना तेज हो जाता है कि हल्की जलन कर सकता है। इसलिए इसकी तेजी को थोड़ा बराबर बैलेंस करने के लिए वो 100 ग्राम तिल, जितना ये तेल उतना ही तिल का तेल। मान लो 200 ग्राम आपने ये तेल निकाल लिया दोनों चीज़ों का, तो 200 ग्राम ही तिल का तेल, और कोई चीज डालने की जरूरत नहीं, उसको हिला के रख दें। ये तेल 10 साल भी खराब नहीं होगा, पड़ा रहेगा तो 10 साल भी खराब नहीं होगा। और इसकी मसाज जैसे और तिला की मसाज करते हैं वैसे पेनिस के ऊपर इसकी आराम से आहिस्ता आहिस्ता मसाज करें। और ये तेल बनाने का मेरा एक ही मकसद, एक तो ये सस्ता है, दूसरा ये एक टाइम कम लेगा, सस्ता के साथ में टाइम भी कम लेगा, और तीसरा ये कि आम आदमी इसको कर सके। चौथा मकसद ये कि जो जिज्ञासु हैं, जो बनाना चाहते हैं अथवा बनाने की जिनका दिल में इच्छा है, उनको मैंने सारा तरीका बता दिया। मैं एक बात भी नहीं छुपाऊंगा कि क्या है क्या नहीं है, जबकि लोग छुपाते हैं, कोई बताते नहीं है, हम सबसे पहले बताते हैं। इस तरह की हांडी होती है, इस तरह की ये चीज होती है, इस तरह बनाया जाता है। अब मैं तो बनाने आऊंगा नहीं, बनाना तो उनका पड़ेगा, लेकिन समझाना मेरा फर्ज है। दोस्तों, इस सालम कटारा मसाज तेल के रिजल्ट बहुत प्यारे हैं और आप इसकी मसाज करें। इसकी मसाज से सबसे पहला फायदा ये होता है कि मसाज करते करते ही पेनिस के अंदर हरकत होने लगती है। सबसे बड़ा इसका बेनिफिट ये है। और इसकी मसाज के 20 मिनट बाद सेक्स करने में एक अलग ही लुत्फ है। बाकी के वही फायदे हैं जो एक अच्छे तिला के होते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, और या तो आप इसको घर पे बनाएं, नहीं बनाएं तो मैं जैसा भी हूं आपकी सेवा के लिए तैयार हूं। चाहे कोई मुझ पे कोई कितना भी आरोप लगाए कि ये दवाई के पैसे लेते हैं, बात सुनिए आप मेरी, तो दवा मेरे घर पे नहीं बनती। किसी को स्वर्ण भस्म चाहिए, किसी को मुक्ता पिष्टी चाहिए, तो बाजार से लेके अगर मैंने किसी को भेज दी और साथ में बिल भेज दिया तो मैंने कौन सा गुनाह किया इसके अंदर? तो उसका पेमेंट क्या मैं नहीं लूंगा क्या? अभी अपन बाजार से केमिस्ट के यहाँ से कोई दवा खरीदते हैं तो वो पहले पैसा रखवाता है, उसके बाद दवा देता है। और वो दवा लेने के बाद में भी जब अपने को फायदा नहीं होता है तो डॉक्टर बदलते हैं और दूसरे से फिर और दवाई लेके आते हैं। तो कोई भी चीज किसी के घर पे नहीं बनती। हाँ, कुछ अपना मेहनताना जो होता है वो कोई भी आदमी देखो नहीं छोड़ता है। झूठ बोलना सबसे बड़ा पाप है दुनिया में, कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए आदमी को। जो बात सत्य है वो सामने रख देनी चाहिए। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, और जब आप या तो इस तेल को बनाएं अथवा आप जैसा चाहें, मैं आपकी सेवा के लिए तैयार हूं। थैंक्स।